पुलिस की कारगुजारी का एक नया मामला सामने है जिसमें पुरानी रंजिश की चलते दबंगों ने देराथ पती पत्नी को बुरी तरह पीठा जिसके चलते दोनों को गंभी चोटे आएं और गंभी रालत को देखते हुए जला स्पताल में भर्ती करा आए गया लेकिन पुलिस ने महच खाना पूर्ती करती हुए हलकी धराओ में मुकदमा दज कर एतिश्वी का लिया मामलाय जनपत के थाना मवाई छेत के कंदई उमापूर का है जहां खेत की रखवाली कनेक के दमपती शिवपता और दलबहादूर को गाउं में ही दबंगो समुन्दर इंद्रचीत और मुनेचर पुत्रगण राम अच्छल अपने एक अनिस साथी जवाहर पुत्र गुल् इंदर जेत मुनेचर बारा बजे रात के अटाना पसुए रहें दो परानी है वहां से धकेल दी अटाना परकी तो मारी नहीं कहें कमारे नहीं कोन पुरानी बारानी दुस्मनी रही सर का तूठे हैं दोनों हाथ तूठका है कमार मचुट लगी है पकपाऊरा मचुट लगी है तूठे के बगल पकऊरा मचुट लगी है सर वही आथमा जोगों ने रात को साड़े तस बजे मतलब तस तारीक को साड़े तस दे रात को मारा है और वहां पर पुलिस गई पुलिस दो अब तक कुछ नहीं पुलिस गए वह से अस्पताल पहुचा दिया थाने रिकोर्ड भी नहीं दुखाने गया ना वहां से यहां तक पुलिस आई है नहीं हमारी कोई जाच हुई और वह तीन-चार लेड़के जिन्होंने मारा है वह अब तक घरी में बैटे हुए उनकी कोई जाच हुई हमने रिपोर्ड भी दर्टी कराया और रिपोर्ड दर्ज कराने थाने गया सर्थ तो वहां के सुबह से लेके साम तो पांच बे तक मुझे बैठा के रख दिकी है उसके बाद में फिर मुझे नकल भी नहीं दिए नकल ले रहने के दूसरे दिन जान और यह हमारे चौकी वाले जो है जो पहले दिन गये थे उस दिन हमारे जीजा जी को ठाके लिया है और उनसे पुछताश करें उनको बीस पचीज लट वारे जगर मतलब का उसी दिन छोड़ दिये उनको कि आपने मारने वाले माने वाले सब उनका नाम मुझे नहीं पता हमारे चौकी के दरोगा इंचार जो कुछ सिपाही थी तो कि दाने उजनाने अरे परवा इसा मतलब हमारे हुआ है जो हमारे उनके लड़के और उनकी मम्मी वह सब वहीं जोकी में खड़े होके सब सुच कि उन्होंने मारा मम्मी पापा को और उनको कुछ नहीं बोले क्या कैसे चोट लगे हुए जोट मतलब सब यहां पर लेटिस्ट निव्स देखने के लिए प्राइम ब्रेकिंग न्यूस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही डेली अपडेट पाने के लिए पै